राजधानी दिल्ली में बीते कुछ दिनों से जिस तरह से स्ट्रीट क्राइम में हथियार के प्रयोग बढ़ते जा रहे हैं, उसको ध्यान में रखते हुए दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम ने एक विशेष अभियान छेड़ रखा है। इसी अभियान के तहत क्राइम ब्रांच की टीम को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है और इस सफलता में टीम ने हथियारों की सप्लाई करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार किया है। दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में खड़ा यह वही शख्स है जिसको क्राइम ब्रांच की टीम ने हथियारों की सप्लाई करने के आरोप में पकड़ा है। इस शख्स के पास से भारी मात्रा में हथियार और मैगजीन भी बरामद किए गए हैं।
हमारे क्राइम ब्रांच के स्टार्स टू शकरपुर टीम ने एक काफ़ी बड़ी कामयाबी हासिल की है। आप जानते हैं, लगातार कुछ स्ट्रीट क्राइम्स में आर्म्स यूज़ हो रहे हैं, फायर आर्म्स स्पेशली। तो उसी को लेके हमारा, हमारे को स्पेसिफिक इंफॉर्मे इंस्ट्रक्शन था कि इन स्ट्रीट क्राइम्स में जितने भी फायर आर्म्स यूज़ हो रहे हैं उनका सप्लाई कौन है और उनको वहाँ पे न, ये करना है। तो इसी इंस्ट्रक्शन पे हमने एक टीम शकरपुर क्राइम ब्रांच का एसीपी,
दरअसल दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच टीम को सूचना मिली कि एक शख्स हथियारों की सप्लाई करने के सिलसिले में गाजीपुर जा रहा है, जिसके बाद टीम ने गाजीपुर में जाल बिछाकर इस शख्स को कार के साथ गिरफ्तार कर लिया। क्राइम ब्रांच की टीम ने जब इसकी तलाशी ली तो इसकी कार से एक कार्बाइन 40 सेंटीमीटर ऑटोमेटिक पिस्टल और 20 मैगजीन बरामद की गई है।
वो आर्म्स डिलीवरी करने के लिए आ रहा है। इसी भी इंफॉर्मेशन पे हमारी टीम वहाँ पे लगा पहुँच गई है। तकरीबन दो बजे रात को या जब ये गाजीपुर राउंड अबाउट पर एक आई टेन गाड़ी स्पॉट किया गया, जिसमें एक शख्स बैठा था और उसी को पीछा करे करने लगे। काफ़ी चेजिंग हुई थी रात को और जब इसको टैक्टफुली गाड़ियों से पहले उनको रोक के उसके बाद उसको उतार के हमने अप्रहेंड कर लिया था। जब इसको पूछताछ की गई थी, इसका नाम बताया था इसने इरशाद खान है। ये अभयखंड फोर इंदिरापुरम गाजियाबाद यूपी का रहने वाला है, चौंतीस साल का है। और जब इसका गाड़ी का तलाशी ली गई है, जिसके पीछे जो सीएनजी सिलेंडर था उसमें सारे ये पिस्टल्स रखे हुए थे। टोटल इसमें चालीस सॉफिस्टिकेटेड सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल्स, एक इम्प्रोवाइज्ड कार्बाइन और ट्वेंटी स्पेयर मैगजीन्स, ये सब ये यहाँ पे डिलीवरी करने के लिए क्रिमिनल्स को बेचने के लिए आया था।